हम लोग जिस सेर के उपर बात करने वाले हैं या कह लीजे जिस बैंक के उपर बात करने वाले हैं इंडियन ओवर सी बैंक लिमिटेड है तो देखिए अभी इसी के बैंक के उपर हम लोग फूरा फाइनेंसल चेक लेंगे फाइनसल कंडिसन जानेंगे कि बैंक कैसा प्रफॉ कर रहा है मार्केट में तो उन सभी चीजों का हम लोग financial answers करेंगे और चार्ट चेक भी लेंगे कि और आप last में बताईएगा आप वीडियो देखने के बाद comment में कि आप लोगों को क्या लगता है आपके लिए ये company ये bank है investment के लिए या नहीं comment में जरूर बताएगा इससे आप लोग कहते हैं कि आपको dividend वाले share चाहिए जो कम price के हो तो मैंने उस पर भी काफी सारी list बना दी है फिर उसके बाद आपका ये भी point था कि अच्छा dividend payout भी हो और अच्छा return हो ऐसी भी company के बारे में बताईए तो ऐसी भी company हम लोगों ने काफी सारी बता दिया है जैसे return और अच्छा dividend payout इसका भी रहा है और अभी हम लोग आगे जिस company के उपर बात करने वाले हैं उसके बारे में भी जानते हैं PNB Glitz भी आप try कर सकते हैं ये भी अच्छा dividend payout करती है और return भी 100% से अब अब दे दिया है 4 मन्त में तो आप इन share को घरूर से check out करिए चलिए हम लोग हम लोग अभी आज जिस सेर पर discuss करने वाले हैं उसके बारे में बात करते हैं पहली वीडियो होगी यूटूब पर तो ध्यान से समझिएगा जो चैनल पर नए हो चैनल सब्क्राइब कर लें नोट पर से आने वाले नेश्ट अप्डेट आपसे मिस ना हो तो लेटर 25 वैसे पर ट्रेट कर रहा है 10% का अपर सर्केट लगा है वैसे कोई इतना खास नहीं था क्योंकि अल्रेड़ी ये सेर आपको एक बार जबसे मुमेंट दिया था 8 रूपीज अरूपीज से 10 रूपीज 8 रूपीज अरूपीज से 18 रूपीज तक का उसके बाद से डाउन फ से पहले सेर भागते हैं तो भाग रहा है मार्केट केपिल बहुत सांदार है एपीज बेसिक वाला 0.33 है डिवडेंट अभी कुछ भी प्रवाइड नहीं करती है बाकी प्राइज अनिंग रेसियो की बात करें तो कोट्टी 9.55 आ जाता है ठीक ठाक है कोई इतना दिकत नही है मैंने इस सेर को अभी इसलिए क्या आप लोगों समझाने के लिए में डिजन यही था कि इसने रेस्टेंस लेवल जो लाश्ट के थे उन सभी को ब्रेक किया यह देखिए फेब्रेरी 16 के अराउंड था उसके बाद से हम लोगों ने इसको यह वाली जो रैली थी हम लोग अभी देखिए इसका जो अभी यह रेस्टेंस ब्रेक कर दिया है तो यही में चेकर है आप लोगों को एक्स्प्लेइन करने का अर्निंग रिजल्ट भी आने वाले हैं तो वो भी रहते हैं मैटर करेंगे तो अभी देखिए आज आइवरेज वैलिंग जो 10 डिस का बन रहा बड़ी मात्रा में है 2,79,000 लोग इसको होल्ड करके चल रहे है तो यह बहुत बड़ी मात्रा में लोग होल्ड करके चल रहे है और यह अच्छी बात है होल्ड करके चलने क्यों क्यों क्योंकि अभी देखिए कोई इसमें इतनी ग्रोथ नहीं है और यह बहुत डाउन फॉल बात चली रही है तो इस हिसाब से इसकी condition है बाकी banking से आया जाता है चली हम इसकी finances को डिसकस कर लेते हैं जो अभी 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 अवलेवल है उसके बाद क्योंकि अभी quarter 4 के नपतीजे तो आया नहीं है दो दिन के अंदर आहीं मतलब Sunday को उमीद है Sunday को आ जाएगा तो हम लोग मंडे को फिर डिसकस कर लेंगे, अभी देखे 33,000 market capital इसकी अच्छी खासी, book value 8.55 है, तो अपनी book value से अप्ट्रेट कर रहा है, पर कोई इतना दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि profit भी अच्छा बना है, sell की बात करें तो लगबग 1% negative में है, पर profit पिछले 12 मेने में 115%, 105% अप रहा है, all time high देखिए 229 रुपीज है, promoters की holding बहुत ज़्यादा है, बहुत बड़ी मात्रा में, तो आप अगर इसमें retail investor है, तो आप इसमें ले सकते हैं entry, क्योंकि promoters भाई 95% से अबब की holding है, बहुत ज़्यादा matter करता है, पर आप देखेंगे कि ROI इसका इतना बहतर नहीं रहा है, तो आपको इसका मतलब है कि आप 1 year से 2 year में इसमें सायद ही return अच्छा बना पाएं, आपको इसको थोड़ा और लंबा सोच के चलना पड़ेगा, मनलब 3 year से लेके 5 year के period में तब ये आपको 100 अबब और 200% से ज़्यादा आया 300% ऐसा कुछ अभी fix नहीं है, 100% return तो 1 year के अस्तर में भी मिल जाता है, 4 month में भी मिल जाता है, 3 month में भी मिल जाता है, पर अभी currently कि आपको अगर बहुत ज़्यादा अच्छा return चाहिए, तो आप 3 month, 5 month के लिए, 3 year, 5 year के लिए इसको आप आराम से इसली लेके चल सकते हैं, ROE पे इतना भरुसा मत करिए, क्योंकि हमेशा पिछले number जैसा company नहीं रहती है, bank नहीं रहता है, हर कोई आप लोग समझी रहोंगे, face value 10 है, तो अभी तक एक बार भी split नहीं हुआ है, तो number तो अच्छे आये ही थे, मैं आपको बताओ, इसको financing से तो last काफी yearों से profit नहीं हो रहा है, पर इन्होंने अब manage अच्छा कर लिया है, कि इनका जो financing margin है, वो अब कम होने लगा है, इस टील देखे, other income में बहुत सारे factor आ जाते हैं, तो यहाँ पर यह चीज ग्रोथ हुई है, तो इसी वज़े से इसके last four quarter से number इसके बहतर आ रहे थे, मतलब last year के March 2020 से, और इस year के fiscal year 21 के, जून का पहला quarter, second quarter, third quarter, तीनों में अच्छे नंबर आये हैं, भी fourth quarter का हम लोगों को इंतिजार है, चलिए देखे, आगे हम लोग इसकी financing इतनी कोई अभी discuss नहीं करते हैं, क्योंकि जब तक return नहीं आता, यह देखे, ROE की बात कर रहा हूँ मैं, इसका कितना ज़्यादा negative में रहा है, तो आप लोग खुद decide कर लेना कि आपको इसमें investment करना है या नहीं, अब आपको मैंने बहुत बार explain कर रखा है, तो इस बार मैं चाहता हूँ कि आप लोग कितना समझ पाते हैं company के बारे में, उस हिसाफ से आप बताईएगा, बाकि जो risk लेना चाहते हैं, वो तो किसी भी time पर उठा सकते हैं, reserve में भी March 2020 के negative थे, इस बार देखना होगा कि यह condition बह कर लूँ, ताकि लोग वापस से बड़े target के चक्कर में greedy बनने के चकर में और ना wait करना पड़ जाए share में, तो देखें, अगर आप लोगों की entry 16 या उससे below की है, या current level पर भी entry है, तो जो current level पर है, वो तो hold कर ये, क्योंकि आपने delivery पर रखा है, पर आप जो लोग भी 16 र रूपीज तक आए, तो आप उसके बाद अगर आपको fresh entry लेना है, तो आप 16 रूपीज के around ले सकते हैं, तो इसलिए मंडे को profit booking का भी ध्यान रखेगा, कि earning के result आने हैं, और जब भी earning के result आजकल आ रहे हैं, उसके बाद company में downfall आ रहा है, चाहे number अच्छे आए, चाहे दि जो अच्छे target हैं, और इससे भी बड़े target मिल सकते हैं, अभी finally आप 1-2 रूपे का ही target इसमें मिलता है, क्योंकि 10% उसी पे हो जाता है, तो आप लोगों को मैं बड़ा target बताता हूँ, अगर next quarter तक के जब तक, मतलब जून के जब तक number आने हैं, तब तक हम लोग इसका जो target और return का मिल जाता है chance, तो इसी साथ से आप इसमें entry ले सकते हैं, over all यही था, thank you for watching this video मिलते हैं, आपको next year के साथ next video में,